ना ये मूंग दाल के मंगोड़े हैं, ना ही ये बेसन से बने भजिए हैं। ये है बिल्कुल इजी स्नैक। तो चलिए इसे बनाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sarika Swad Kitchen में। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें चाहिए है लहसुन, उसके साथ हरी मिर्चें और साथ ही साथ यहाँ हमने लिया है भर के हरी धनिया। और इसके बाद हम हम इसमें लेंगे आलू। तो ये आलू कम से कम पाँच है, इसे मैंने छील के अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। अब हम इसे अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, ये देखिए इस तरीके से सारे आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब हम यहाँ पर लेंगे सबसे पहले एक कढ़ाई, उसमें दो चम्मच करीब तेल डालेंगे और उसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे और उसके बाद लहसुन और हरी मिर्ची और इसे हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे एक से दो मिनट। और उसके बाद अब हम डालेंगे एक कप मतलब सौ ग्राम करीब सूजी और इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। हमें ज़्यादा इसे भूनना नहीं है तो ये भुन गई है। इसके बाद हम डालेंगे सूखी लाल मिर्चें, उसके साथ भी एक मिनट अच्छे से भून लेंगे। और ये देखिए अच्छे से भुन गया है। तीन कप करीब इसमें हम पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करने के बाद इसमें हम सारे आलू डाल देंगे। ये देखिए, और अब अच्छे से हम इसे मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, जैसे एक चम्मच चाट मसाला, अजवाइन, उसके साथ नमक स्वाद अनुसार और उसके साथ ब्लैक पेपर, गोल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और धनिया जो हमने रखा था उसे काट कर मैंने इसमें ऐड कर दिया और अच्छे से हम इसे चला लेंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे। पाँच से सात मिनट में अच्छे से पक जाता है और इसे हम मीडियम फ्लेम पे ही पकाएँगे। तो ये देखिए जैसे मैं पका रही हूँ, आप देखिए बिल्कुल आप इसे इस तरीके से पकाएँ। इसका पानी को बस थोड़ा सा सुखाना है हमें, तो इसे बीच बीच में ज़रूर चलाते रहें क्योंकि सूजी फूलती है, आलू को भी बॉईल हो चुके हैं। तो ये देखिए अच्छे से ये पक चुका है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है अब मैंने, और अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसे रूम टेम्परेचर में थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ये ठंडा हो चुका है। अब इसमें हम कम से कम सात से आठ ब्रेड का ब्रेड क्रम्ब बनाकर मैंने डाला है। तो ये देखिए, और उसके बाद एक कप करीब मैंने इसमें मैदा ऐड किया है।
बाइंडिंग के लिए। तो इसे ज़्यादा बाइंड नहीं करना है, ना ज़्यादा एक सॉफ्ट हमें डो बनाना है इसका। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट डो, ये देखिए देखिए मेरे हाथ से देखिए कितना सॉफ्ट बना है। तो ये रेडी है। अब यहाँ पर मैंने तेल ले लिया, अच्छे से गर्म कर लिया और जिस तरीके से हम मूंग दाल के मंगोड़े वगैरह फ्राई करते हैं उसी तरह से मैंने इसे डाल के फ्राई कर लिया है। तो ये देखिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं सर्व करने के लिए। तो ये देखिए ये हमारे easy snacks मॉर्निंग इवनिंग जब आपका मन करे तो इसे क्विकली बनाकर अपनी फैमिली फ्रेंड्स को खिलाएं। ना दाल की झंझट, ना कोई फुलाने की और ना ही किसी चीज़ की परेशानी। तो ये क्विकली बन जाने वाली recipe है, तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स सबको खिलाएं। और ये देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ कितना सॉफ्ट है ये और खाने में बहुत टेस्टी। आप इसे सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ सर्व करें और अपनी फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर खिलाएं। Thank you, keep watching.